डर एक एक एहसास में आपका स्वागत है इस चैनल पर आपको सुनने को मिलती हैं दरावनी और सच्ची भूतिया कहानिया अगर आपको ऐसी ही वीडियोज देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो अब बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर हेलो दोस्तो मेरा नाम आकाश्दीप है और मैं इंग्लेंड के मर्मिंगम शहर का रहने वाला हूँ पांच साल पहले मैं भारत से यहां पर पढ़ने के लिए आया था और यहीं का बनकर रह गया तीन साल पहले मेरी पढ़ाई खत्म हुई थी उस समय मैं यहां पर बड़ी मुश्किल से जिन्दगी काट रहा था और पैसों की भी बहुत जादा तंगी रहती लेकिन जब से मैं यहां का नागरिक बना हूँ मेरा काम थोड़ा सा आसान हो गया है मैं अच्छे पैसे भी कमाता हूँ और जिन्दगी अच्छे से कट रही है लेकिन जो भी भारतिय इंग्लेंड में रहता है वो कुछ न कुछ तरकीब लगाता रहता है यहां पर हम हमेशा सस्ते स्टोर पर जाकर ही अच्छा और सस्ता सामान खरीते हैं हमें पैसे बचाने की लट लग जाती है भले ही यहां पर तनख्वा अच्छी मिलती है फिर भी जादा से ज्यादा पैसे बचा पाना एक अच्छी आदत ही तो होती है इसी कारण मैं सडकों पर घूमता हूँ और यहां पर कुछ लोगों को जब सामान पुराना होने के कारण फैकने की जरूरत होती है तो वो घर के बाहर रख देते हैं उस सामान को कोई भी ले सकता है जिसे उसकी जरूरत हो कुछ लोग इसके बदले में थोड़ा पैसा मांगते हैं और कुछ लोग तो मुफ्त में ही दे देते हैं यही कारण है चुट्टी वाले दिन मैं ऐसे ही दिन निकाल देता हूँ सडकों गलियों में घूमते हुए और कभी कभी काम की चीज मुझे मिल ही जाती है मैंने बैट भी किसी के घर से ऐसे ही लिया था और एक बड़ी LCD स्क्रीन भी मुझे ऐसे ही मिल गई थी लोग पैसे लेते ही नई घर के बाहर सामान रखते हैं और इसी बहाने उनका सामान घर से निकल जाता है वरना कूडे में फैंकने के कारण भी उन्हें नुकसान ही होगा किसी के काम आ जाएगा तो अच्छा होगा मैं इस बार भी इसी तरह से घूमता घूमता शेहर की बाहरी इलाकी में पहुच गया था यहाँ पर पुराने घर हैं और ये घर सौ से डेड़ सो साल पुराने हैं मैं हमेशा इन घरों को देखकर ये सोचा करता हूँ अंदर से ये घर कैसे होंगे बाहर से दिखने में ये पुराने से लगते हैं लेकिन कुछ घरों में बहुत अमीर लोग रहते हैं घरों के अंदर कैसा सामान रखा होगा, अमीर रहते कैसे हैं और पुराने घरों को अब भी वो इस्तिमाल क्यों कर रहे हैं जबकि महंगे से महंगे घर वो यहाँ पर खरीद सकते हैं। मन में खयाल तो बहुत आते हैं लेकिन जवाब कोई दे नहीं पाता। ऐसे ही घूमते घूमते मैं एक टूटे हुए पुराने घर के बिलकुल सामने पहुँच गया था। बहुत सारा सामान रखा हुआ था और इसी के साथ एक बुजर्ग आदमी वहाँ पर बैठा हुआ था। वो इस सामान को बेच रहा था बहुत ही सस्ति कीमत पर। सबसे पहले तो मैं उन सामानों को देखने लगा। कोई सामान अगर मेरे काम का हो तो मैं वही खरिदना चाहता था। कई बार हमारे पास ऐसा सामान आ जाता है जो हमारे भी किसी काम का नहीं होता। और कई बार लोगों से मुफ्त का सामान लेकर मैं घर तक तो आ गया। घर पहुँचकर मुझे समझ में आया ये मेरे किसी काम का नहीं है। उसके बाद अपने घर के सामने भी मुझे उस सामान को रखना पड़ा और अगर यहाँ पर घर के बाहर रखा सामान कोई उठा कर नहीं लेकर जाता। तो वेस्ट डिपार्टमेंट से जो लोग आते हैं वो आप से कुछ पैसे लेते हैं उस सामान को उठाने के। वो सामान आपको मुफ्त में मिला होता है लेकिन महंगा पड़ जाता है मैं इस में से काम का सामान ही देख रहा था और मेरी नजर पड़ी वहां डिश वाशर पर मेरे पास कोई डिश वाशर नहीं है मुझे घर में सारे बरतन हाथ से धोने पड़ते हैं ये डिश्वाशर बिल्कुल नया जैसा लग रहा था और अगर ये मुझे मिल जाए तो मेरा काम और भी आसान हो जाएगा कई बार जब रवीवार वाले दिन बहुत जादा बरतंध होने को होते हैं मन नहीं करता काम करने का डिश्वाशर घर में होगा तो आराम से बरतंधु जाएंगे ये सोचकर मैं उस बुजर्ग से बात करने लगा था मैंने कहा मैं ये ले जा सकता हूँ उस बुजर्ग ने कहा हाँ ले जा सकते हैं लेकिन इसकी कुछ कीमत है मुझे कुछ पैसे चाहिए पैसे की तंगी चल रही है मैंने कहा मैं आपको 50 पॉंट दे सकता हूँ लेकिन उस बुजर्ग ने कहा मैंने इस टिश्वाशर को 200 पाउंड में लगाया हुआ है 200 पाउंड इतने पैसे तुम मेरे पास नहीं है मैं नहीं दे सकता लेकिन वो कह रहा था इससे कम में वो बेच नहीं सकता मुझे उसकी जरूरत थी तो मैंने उससे सौदा करना चाहा आप कुछ और ले सकते हैं मेरे पास भी कुछ सामान है अगर उन में से कुछ लेना चाहो तो ले सकते हैं घर के सामान की वो तस्वीरे में मुबाइल में दिखा रहा था अगर उसमें से उसे कोई पसंद आता तो बदले में वो मुझे वो डिशुवाशर दे देता वो मेरी बात मान नहीं रहा था मैंने अपनी नजरें जोका ली और आगी की तरफ बढ़ने लगा मेरे उदास चेहरे को देखकर उस बुजर्ग ने पीछे से आवाज लगाई रुको एक काम है वो कर दो ले जाओ इसे मैं थोड़ा सा उत्सुक हुआ था मेरी नजरें पीछे घूमे और वो आदमी मुझे बुला रहा था उसके पास जाकर मैं सूचने लगा उसे मैं क्या दे सकता हूँ उसका क्या काम कर सकता हूँ तो उसने एक बड़ा सा कागस मेरे सामने रख दिया उस पर साइन करने को कहा उसने कहा कि हम कुछ एक्सपेरिमेट करते हैं अगर तुम उसमें हिस्सा लेना चाहो तो यहाँ पर साइन कर सकते हो यहाँ नीचे नमबर भी लिख देना उसके बाद कभी जरूरत हुई तो मैं तुम्हें फोन कर लूँगा बस यहाँ पर साइन कर जाना मैं सोचने लगा था बस इतना सा काम है एक्सपेरिमेट में हिस्सा लेना है उसके बदले में डिश्वाशर मिल जाएगा तो ले ही लेता हूँ लेकिन यहाँ पर मैंने एक चालाकी दिखाई थी मैंने उस कागस के नीचे साइन कर दिया था उसे अच्छी तरह से पढ़ लिया था उसमें लिखा था कि कल से ही वो एक्सपेरिमेंट शुरू होना है आप उसमें भाग ले सकते हैं लेकिन चालाकी दिखाते हुए नीचे जो फोन नमबर देना था वो मैंने गलत लिख दिया वो मुझसे कोई आईडी प्रूफ नहीं मांग रहा था बस कागस पर साइन लेने थे और मैंने साइन भी गलत से किये थे मैं ऐसे साइन नहीं करता मैंने सोचा हुआ था बाद में मुकर जाओंगा डिश्वाशर तो मेरे पास पहुँच ही जाएगा ये सोचते हुए मैंने वो डिश्वाशर लिया अपनी गाड़ी में रखा और वहां से निकल गया मेरे चेहरे पर मुसकान थी उस बूड़े आदमी को बेवकूफ बना दिया था पता नहीं कौन सा एक्सपेरिमेंट करता है पता नहीं कौन सी कंपनी है उसकी लेकिन उसको ये भी नहीं पता मैं कितना चालाग था साइन गलत किये नंबर गलत दिया कभी उसे दिखूंगा तक नहीं कभी वो मुझसे बात नहीं कर पाएगा यही सोचता हुआ डिश्वाशर को घर ले आया था सही जगे पर लगा दिया था कुछ बरतन धोकर देख भी लिये थे और मेरी खुशी का ठेकाना नहीं था काम से आकर बरतन इसमें डाल दिया करूँगा आराम से बरतन धोकर टीवी देखा करूँगा आज भी कुछ ऐसा ही करता हूँ अमूमन मैं रात के 9 बजे बरतन धोने शुरू करता हूँ और 10 बच जाते हैं बरतन धोते धोते लेकिन आज कुछ अलग था मैंने उसमें बरतन डाल दिये उसके बाद मैं टीवी देखने लगा उस डिश्वाशर में मेरे बरतन जल्दी जल्दी धोय गए थे इसलिए टीवी देखते देखते मेरी कब आँख लग गई मुझे पता नहीं जला आज खुशी बहुत थी और मैं थोड़ा सा ठका हुआ था बहुत घरों में घूम कर आया था अगली सुभह मेरी नींद खुली और मैं अपने घर में नहीं था मैं किसी काले से कमरे में मौजूद था जहां पर इंटें लगी हुई थी वहां एक छूटे से सुराक से रोशनी कमरे के अंदर आ रही थी मैं घबरा गया कहीं ये सपना तो नहीं मैं कहां पर मौजूद हूँ ये मेरा घर नहीं लगता आज पास देखता रहा तो उन दीवारों पर लगी हुई इंटें दिख रही थी ये कोई तूटा हूटा पुराना घर लग रहा था लेकिन मैं यहां पर कैसे पहुँच जाया इसका जवाब मेरे पास नहीं था मैं उठ खड़ा हुआ उसके बाद मैं बाहर जाकर देखने लगा मेरी नजर पैर पर पड़ी पैर पर एक नायलॉन की रसी बांधी गई थी जिसे मैं छुड़ा नहीं पा रहा था वो रसी दीवार पर लगी एक कील से बांधी गई थी और इतनी जोर से गांठ बांधी गई थी कि मैं खींच कर उसे खोलने ही पा रहा था ये किसने मुझे कैद कर दिया आखिर यहां ओ क्या रहा है बार-बार आंखे मलता हुआ मैं ये जानने की कुशिश कर रहा था क्या मैं सपने में ही तो नहीं लेकिन आंखे मलने की बावजूद भी मैं उसी कमरे में मौजूद था रसी से बंधा हुआ और नायलॉन की उस रसी को खींच कर भी तोड़ा नहीं जा सकता था बड़ी मोटी थी एक तरफ कील से बांधी गई थी तो एक पैर से ऐसी मोटी गांठ बांधी गई थी कि बैठ कर खोलने के बावजूद भी खुल नहीं रही थी बड़ी जोर से बांधी हुई गांठ मुझे खोलनी नहीं आती और खी प्रशनी सूरज की थी जो काफी दूर से आ रही होगी, मैं ऐसा महसूस कर पा रहा था, ये कमरा इकलोता नहीं है, आज पास और भी कमरे होंगे, लेकिन चारों तरफ दीवारे ही दीवारे थी, कोई दर्वाजा नहीं था, इस चीज ने मुझे जादा डारा रखा था, ऐसा क कमरा, जिसका कोई दर्वाजा नहीं है, मैं अंदर कैसे आया, दीवारों पर हाथ लगा कर मैं ये चेक कर रहा था, ये दीवारे नहीं तो नहीं बनाई गई, मुझे अंदर कैद करके बाद में दीवारों का निर्मान तो नहीं किया गया लिक, लेकिन नहीं ये दीवारे प मैं घुटनों पर आ गया था, कहां हूं मैं, कहां हूं, कैसे निकलूंगा बाहर, कभी मैं छट की तरफ देखता, कभी जमीन की तरफ देखता, तो कभी दीवारों की तरफ, एक छोटा सा छेद जिससे रोशनी आ रही थी, उसके बीच से मैं निकल नहीं सकता था, वो बहुत ज़्यादा चोटा था, उसके सिवा बाहर जाने का कोई रास्ता था ही नहीं, कैसा कमरा बनाया गया है, जमीन पर मोटा फर्ष, छट से मैं बाहर नहीं निकल सकता, दिवारों पर कोई रास्ता नहीं, क्या करूं मैं, आंखों में पानी आ गया था और समझ में कुछार नही रहा था किसने कैद किया है मुझे कैसे घर से उठाया है कि मुझे कोई याद ही नहीं बची इधर उधर जांकता रहा अचानक मेरी नजर एक कोने पर पड़ी मैं एक कोने पर बंधा था और ये कोई चीज थी जो दूसरे कोने पर थी जहां पर मैं पहुंच नहीं सकता था को तोडू कैसे उस नायलॉन की रसी को तोडने के लिए मुझे दांटों का इस्तेमाल करना पड़ा मैं दांतों से उसके छोटे छोटे रेशों को धीरे धीरे काटता रहा और इस तरहें से दो घंडे में मैंने उस रसी को काट ही डाला बहुत मेहनत हुई थी और मेरे दांत दर्द करने लगे थे एक एक रेशे को काटना बहुत ही मुश्किल होता है फिर भी ये काम मैंने कर दिखाया था घेसटता भागता हुआ मैं उस पन्ने तक पहुँचा उस पन्ने को उठाया और उसमें कुछ शब्द दर्ज थे और उसे पढ़कर मैं हैरान और डरा हुआ था ये पन्ना वही था जिस पर मैंने साइन किया था लेकिन यहां कुछ अलग चीज थी मैंने गलत साइन किये थे इस पन्ने पर बिल्कुल सही वाले साइन थे मैंने उस पन्ने पर गलत नंबर लिखा था लेकिन ये पन्ने पर मेरा सही फोन नंबर था मैं डरा और हैरान जमीन पर गिर पड़ा लेकिन उस पन्ये के पीछे भी कुछ लिखा हुआ था मैं उसे पढ़ने लगा और वहां लिखा था तुम्हें यहां से बाहर निकलना होगा पूरी जान लगानी होगी दिमाग लगाना होगा यही काम तुम्हें करना होगा तुम्हें इसका इनाम पहले ही मिल चुका है तुम उसे घर में इस्तिमाल करके देख भी चुके हो अब तुम्हें बदले में अपना काम करना होगा मैं गुस्से से भर गया था ये वही बुड़ा आदमी है जो मुझे यहां पर लेकर आया है उसने मुझसे सौधा किया था कि मैं उसके एक्सपेरिमेट में भाग लूँगा लेकिन मुझे बिना बताए रात को वो यहां पर उठा ले आया और मैं कहां पहुँच गया हूं मुझे पता तक नहीं लेकिन प पहुचा कर रहूंगा पहले मुझे इस कमरे से बाहर निकलना है कोई तो रास्ता होगा उस छोटे से छेट से इतनी रोशनी जरूरा रही थी कि पूरे कमरे को रोशन किया हुआ था हर कोना मैं देख पा रहा था भले ही जादा रोशनी नहीं थी लेकिन फिर भी ठीक कही ज मैं दीवारों पर हाथ लगा कर देखने लगा, कहां से मुझे अंदर डाला गया है, कोई रास्ता तो होगा, हर दीवार सक्त थी जो हिल नहीं रही थी, एक एक इंट को हाथ लगा कर देख रहा था मैं, कोई रास्ता मिले मुझे, उस छेद में हाथ फसा कर भी देखा, किसी त छेद में फसा कर निकलने की कोशिश की थी, लेकिन सिर्फ एक चीज हाथ लगी थी। उस छेद के पार एक भारी सी रौड थी जो लोहे की बनी हुई थी। उसे निकालने में मुश्किल हुई लेकिन खीच कर मैं उसे अपने इस कमरे में ले आया था। ये भारी रौड थी औ और इसका क्या इस्तेमाल करना होगा मुझे नहीं पता था लेकिन उस रोड को हाथ में पकड़े मैं कभी एक दीवार की तरफ देखता तो कभी दूसरी दीवार की तरफ इससे दीवार तोडनी होगी यही यहां से निकलने का रास्ता है मैं दीवार तोडने में लग गया जहा से रोशनी आ रही थी लेकिन आधे घंटे की कोशिश के बाद भी मैं एक इंट तोड तक नहीं पाया अगर ऐसा ही करता रहा तो यहां से बाहर नहीं निकल पाऊंगा मैं फिर से जमीन पर बैठ गया था और उस रोड को भी एक तरफ गुस्से में फैक दिया मैंने जैसे ही उ उस रोड को एक तरफ फैका फर्ष थोड़ा सा तूटा फर्ष के ओपर सिमेंट का लेब किया हुआ था जो थोड़ा सा तूट गया था मन में खयाल आया दीवारों को ही क्यों तोड़ना है कहीं इस फर्ष को तोड़नी की ज़रूरत तो नहीं मैं उस रोड को लेकर उस फर पूर कर एक तरफ निकाल पा रहा था और काफी ऐसी मेहनत करने के बाद नीचे लकडी का फटा नजर आया उनी इटों के नीचे लकडी का फटा था जो दरवाजे की तरह लग रहा था कहीं मैं दिवारों से बाहर निकलने का रास्ता ढूंड रहा हूँ और असल में ये रास्ता जमीन के नीचे से निकलता हूँ ऐसा ही तो नहीं मैंने पूरी इटों को इस तरह से हटा दिया था कि वो फटा पूरा बाहर निकलाया था उसकी एक तरफ लोहे की चेन लगी हुई थी जिसे पकड़ कर उस दर्वाजी को मैंने बड़ी आसानी से खोल दिया था नीचे जाती हुई सीड़िया और नीचे थोड़ी सी रोशनी थी जिस कारण उन सीड़ियों से उतरने में मुझे परेशानी नहीं हुई वो सीड़ियां कम से कम 15-20 रही हुँगी उससे उतर कर एक बड़े से हौल तक पहुँचाया था जहां फिर से बहुत सारे छेत थे और उन से रोशनी आ रही थी सर्फ एक ही रास्ता था वापिस आने का आकी जाने का वहां और कोई रास्ता नहीं था फिर से एक बंद जगे पर यहां से आगे कैसे बढ़ूँगा मुझे पता नहीं लग पा रहा था हर दीवार को मैं हाथ लगाता लेकिन वो बहुत सक्त महसूस होती मैं उस लोहे की रोड को लेकर आया था फर्ष को तोड़ने के लिए यहां फर्ष को तोड़ पाना नामुम्किन था क्योंकि थोड़ी से सीमेंट के लेप को मैं तोड़ता तो नीचे लोहे की सलाखें दिखती जिसे तो मैं तोड़ ही नहीं सकता था दीवारों पर हुए उन कई छेदों को तोड़ने की कोशिश भी की थी मैंने वो भी तूट नहीं रहे थे मैं अब बंदी जैसा मैसूस कर रहा था जो एक जेल से निकल कर दूसरी जेल में फस गया था मैंने तीन घंटे तक कोशिश की थी वहां जमीन पर जितना भी फर्ष लगा था हर जगे मैंने उस लोही की रोड को मार कर देखा हर जगे लोही की सालाखें जमीन पर थी इस तरह से जाल बिचाया गया था कि उन्हें तोड़ा जाही नहीं सकता मायूस था मैं हाथ से लोही की रोड गिर पड़ी मुझे लगा यहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं होगा मैं नम आखें लिए कभी इधर जांकता तो कभी इधर जांकता कोई रास्ता तो दिख जाए इस बंद हाल में कहां से ढूंडूंगा कोई बाहर जाने का रास्ता मैं मायूस था और कुछ कर नहीं पा रहा था तब ही मेरी नजरें दिवारों पर पड़ी हर दिवार का रंग अलग था क्या इसका कोई फाइदा हो सकता है क्या हर दिवार को अलग से तो नहीं बनाया गया मैंने फिर से उस लोहे की रोड को हाथ में ले लिया था और दिवार की इंटों को तोड़ने की कोशिश की पहली दिवार को तोड़ने में बहुत मुश्किल हुई लेकिन वो तोटी नहीं रही थी वो इटें जैसे मिट्टी की नई बनी थी, किसी और धातू की बनी हुई थी, जैसे ही मैं रोड मारता एक धातू के खनकनी की आवाज आ दी, बहुत कोशिश की मैंने, मैं समझ गया था, इन इटों को तोड़ा ही नहीं जा सकता, उस सीमेंट को हटाया नहीं जा सकता, तो मैं पत्थर की बनाए गए थी, जिन पर लाल रंग का पेंट किया गया था, वो पेंट तो थोड़ा सा निकल रहा था, लेकिन इटों को तोड़ा नहीं जा पा रहा था, तीसरी दिवार, मैंने फिर से कोशिश की, और इस दिवार की इटें थोड़ी बैंड हो रही थी, मैंने सिर्फ बेंड कर पाया, तोड़ नहीं पाया, चौथी दिवार, मैं मायोस था, कुछ कर नहीं पाऊंगा, मुझे लगा था, ये तूटेंगी नहीं, ये किसी अलग धातु की बनी होंगी, लेकिन पहली इट पर ही जैसे मैंने रोड मारी, मैं देख पा रहा था, वो नहीं जुड़ी थी, बलकि मिट्टी से जुड़ी थी, साधारन कच्ची इंटें, जो बड़ी आसानी से तूट गई, वो कुछ इंटें तोड़ी थी, पार का छोटा कमरा दिख रहा था मुझे, मैं समझ गया, इस दीवार को तोड़ना है, बस उतना सा रास्ता बनाना है, कि दीवार को तोड़ कर दूसरी तरफ पहुंच पाऊं, फिर देखूंगा कौन सा कमरा है वो, उस दीवार को तोड़ने में मुझे डेड़ घंटा लग गया, क्यूंकि दीवार की मोटाई थोड़ी जादा थी, इंटो को आसानी से तोड़ पा रहा था, लेकिन दीवार मो पास नहीं थे, बलकि छट के बिलकुल पास बनाए गए थे, वहां तक चड़ें कैसे, ये परेशानी का सबब था, आखिर ये कैसा एक्सपेरिमेंट है, आखिर यहां पर हो क्या रहा है, मुझे कैसी जगे पर बंदी बना कर रखा गया है, ये करना क्या चाहते हैं, छट के कैसे, एक दरवाजा जरूर आगे जाने का होगा, मैं पहचान गया हूँ उस व्यक्ति को, यहां पर एक्सपेरिमेंट कुछ ऐसा ही हो रहा है, मुझे और क्या करना चाहिए, दीवारें पत्थर की बनी लग रही थी लेकिन जमीन पर फर्ष नहीं बलकि मिट्टी थी, मिट लोही की रोड को खोदने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, मैं ठकने लगा था, लेकिन वो मिट्टी बहुत जादा नरम थी, आसानी से खोदी जा पा रही थी, लेकिन बड़ा सा धेर लगाना इतना आसा नहीं होता, बहुत सारी मिट्टी चाहिए होती है, शरीर मैंने एक तरफ एक छेद किया और तभी जमीन से एक हाथ निकला, ये हाथ किसी जिन्दा इंसान का नहीं था, अध कटा सा हाथ, कुछ हड़ियां थी उंगलियों में, वो भी बाहर की तरफ जांक रही थी, वो हाथ जमीन से बाहर निकला था, मैं डर कर पीछे भाग निकला जाओं भी तो कहां जाओं, पीछे वाले हाल में चला जाओं, मैं भाग कर उस पीछे वाले हाल की दीवार के पास पहुँच गया था, और जहांकने लगा था उस छेद की तरफ जो मैंने ही जमीन में बनाया था, वो हाथ निकला उसके बाद कंकाल सा, बाहर आ गया था, वो जिन्दा इंसान नहीं बल्कि एक कंकाल था वहाँ इधर उधर जैसे मुझे ढूंड रहा था उसकी कोई आँखें नहीं थी बस खोपड़ी थी लेकिन फिर भी जैसे उससे वो देख पा रहा था यहाँ पर अजीब सी शक्तियां हैं जो कुछ कर रही है मैं भूतों पर यकिन नहीं करता लेकिन इस तरह से कंकाल को चलते हुए देखना भी तो नामुकिन के समान ही है वो मुझे ढूंटा हुआ मेरी तरफ भागने लगा था मैं पीछे वाले ओल में पहुँच गया था उसके बाद उसी कमरे में जाना चाहता था और क्या करता मैं मैं सीडियां चड़ने लगा उपर वाले उसी कमरे में जाने लगा और जैसे ही मैं उस तरवाजे के पास पहुचा था वो कंकाल भाग कर मेरे करीब आ गाया उसने मेरी टांग को पकड़ लिया था मैं अंदर तक कांब रहा था जैसे किसी भूद ने मुझे पकड़ लिया हो मैं डरा हुआ चीख रहा था दिल की धड़कन इतनी तेज थी मेरी की जान निकल जाती मैंने अपना पैर जटका और उसकी बाजू तूट कर नीचे गिर पड़ी वो तो हड़ियों का कंकाल था कमजोर सा मैंने अपना एक पैर उसके खोपड़ी वाले एक हिस्से पर मारा तो उसकी खोपड़ी ही तूट कर नीचे गिर गई और जैसे वो मुर्दा कंकाल सच में मर गया वहीं पर कंकाल की लाश पड़ी थी और मैं घबराया हुआ देख रहा था अभी अभी मेरे साथ हुआ क्या है ये कैसे मुर्दे से सामना हुआ है जो बहुत ही कमजोर सा था मैंने तो सुन रखा है भूत बहुत शक्तिशाली होते हैं लेकिन ये कमजोर सा कंकाल मुझे पकड़ने की कोशिश क्यों कर रहा था इसे तो खुद डरना चाहिए कहीं मैं ही इसे मारना दूँ कुछ समय तक हिम्मत बंधी तो सौ से निकलते हुए उस बड़े कमरे में दोबारा जा पहुँचा था वहां और कोई नहीं था और कुछ मिट्टी पड़ी थी जिसका मैं धेर बना रहा था मैंने और खुदाई शुरू कर दी और मिट्टी का ठीकी और वहां पर डालने लगा लेकिन एक कंकाल का हाथ फिर से निकला एक कंकाल बाहर आ गया जो मुझे मारने की अजीब सी कोशिश कर रहा था एक भारी रोड जब उस खोपड़ी पर पड़ी वो खोपड़ी तूटकर अलग नहीं हुई बलकि भूर कर वहीं छोटे छोटे हिस्सों में गिर गई फिर से एक कंकाल को मार दिया था मैंने वहां ऐसे कंकाल हैं जो मैं मिट्टी खोदूँगा तो बाहर आएंगे बस मुझसे कुटाई करवा कर मर जाएंगे ये सोचकर मैं मिट्टी को खोदता रहा उनकंकालों को मारता रहा और एक तरफ धेर सा लगा दिया कुछ दर्वाजों तक अब हाथ पहुँच रहा था ये तीन दर्वाजे थे जो मेरी पहुँच में थे तीनों को खोल कर देखा उसके पार इंटों की दिवार ही थी दर्वाजे तो लगाए गए थे कहीं जाने का रास्ता नहीं था अब उस मिट्टी को हटा कर दूसरी तरफ धेर लगाना था और ऐसा ही मैंने किया फिर से मेरी पहुच तीन दर्वाजों तक थी उन तीनों दर्वाजों के पार इंटें ही लगी थी बस दिवार छे दर्वाजे खोल लिये थे मैंने और वहाँ पर और भी कई दर्वाजे थे मन बैठ चुका था हर दर्वाजे के पीछे एंटों की दिवार ही मिली तो मैं क्या करूंगा अब मैंने उस मिट्टी के धेर को एक तरफ लगा दिया था और हिम्मत करके उसके उपर चड़ा और उन दर्वाजों तक पहुँच बनाई मैंने जैसे ही पहला दर्वाजा खोला पार जाने का रास्ता था एक और कमरा मुझे नजर आ रहा था और मैं मुश्किल से चड़ा और वहां पहुँची गया वहां चड़कर पीछे वाले दर्वाजे की तरफ मैं देखने लगा था कितनी खुदाई कर रखी थी मैंने कितनी मैनत की थी और मैं ठक चुका था वहां एक बड़ा सा कमरा था जिसमें कई सारे छेत थे कई सारी सलाखें लगे हुई थी और कई रास्ते थे आगे जाने के गलियां सी बने हुई थी सलाखों के पार और सलाखें उन्हें पार कैसे करूँगा मैं वहां आगे बढ़कर उन सलाखों के पास पहुँच गया था मैं और मेरा ध्यान जब नीचे पड़ा उन सलाखों पर कुंडियां लगी हुई थी जिनें तो आसानी से खोला जा सकता था हर गली में जाता वो दर्वाजा सलाखों का बना हुआ था जिन पर कुंडिया लगी थी आसानी से हाथ से खोलने वाली इतना आसान रास्ता नहीं हो सकता यहां तो हर दर्वाजे के पार में जा सकता हूँ आसानी से आखिर क्यों सब कुछ आसानी से नहीं मिल सकता यहां कुछ तो गड़बड है मैं एक भी दर्वाजे को खोलना नहीं चाहता था मन में थोड़ा डर था ये गेट जैसी सलाखें थी और इन्हें में पार कर तो सकता था लेकिन मन बैठा जा रहा था तब ही अचानक से गली से जैसे कोई था जो चीख रहा था ये आवाज इनसानी आवाज नहीं थी किसी जानवर के चीखने की आवाज जो अब तक मैंने कभी नहीं सुनी थी मैंने आवाज लगा कर जानना चाहा ये किसकी आवाज है मैं बार बार पूछ रहा था कोई है कोई वहां पर मौजूद है मैंने क कुछ शब्द ही कहे थे हर गली से आवाज आने लगी कोई भाकर नजदी का रहा था और तब ही उन सलाखों के पार बेहद डरावने दरिंदे से आगाई थे ये भेड़िये जैसे दिखने वाले थे लेकिन उनका चहरा आजीब किसी परग रही जैसा उनका मुझ खुलता और जबान बहुत लंबी जो सलाखों के पार मुझे पकड़ने की कोशिश कर रही थी वहां हर गली में से वैसा ही शैतान खड़ा जैसे इंतजार कर रहा था मैं उसकी कुंडी खोल दूँ और वो मुझे निगल ले मैं चीकता हुआ पीछे वाले उस हौल में ही जाना चाता था यहां तो बहुत ज़्यादा खत्रा है कहीं एक कुंडी इन्होंने कुद खोल ली तो मुझे खा ही जाएंगे क्या करूं मैं उस उचाई से छलांग लगा कर मैं पीछे वाले उस कमरे उस हौल में जाना नहीं जाता था वहां पर भी मैं गिर जाता और यहां भी मुझे खत् सूसो रहा है कहीं नहोने कुंडी खोली तो मैं क्या करूंगा लेकिन उनसे कुंडी खोली नहीं जा रही थी वो बस सलाखों को तोड़ने की कोशिश कर रहे थे मजबूत सलाखें तूट नहीं रही थी और वहां और कोई रास्ता नहीं था छे सलाखों के गेट बने हुए जिनके पीछे छे दरिंदे थे जो मुझे खाने का इंतजार कर रहे थे। मैं दीवारों की तरफ जहांगने लगा था कोई और रास्ता। इनके पार तो नहीं जा सकता मैं। इनका मुकाबला कैसे करूँगा। छट पर वही छोटे छोटे छेद जिनके पार नहीं जाया जा स सकता बस ये गलियां कुछ दीवारें। हाथ में वो रोड थी जिसे मार मार कर मैं दीवारों को तोड़ने की कोशिश करता और उन दरिंदों की जीब कभी कभी मेरे बहुत करीब आ जाती। वो जीब नहीं जैसे हाथ ही थे पकड़ने की कोशिश कर रहे थे मुझे। मैंने दिमाग से सूचना चाहता था कोई बचने का रास्ता तो होगा। कुछ समय तक आँखें बंद करने के बाद जब मैंने आँखें खोली तो दिमाग सही से काम कर रहा था। ये भायानक से दरिंदे थे जिनकी बाजुएं बहुत छोटी सी थी। ये कमजोर सी बाजुएं हो जो किसी को पकड़ नहीं सकती इनकी जबान बहुत लंबी है और शक्तिशाली लग रही है। मिटी के छोटे छोटे जो हिस्से थे उन्हें काट रही थी वो जबान। अगर इस जानवर की इस जबान को मैं पकड़ लूँ या कुछ कर दूँ तब ही बचने का रास्ता है। जाथों से ये कुछ कर नहीं बाएगा और पैर बहुत मोटे मोटे थे जो कहीं भी फंसकते हैं वो इस से तेजी से भाग भी नहीं सकता। मैं अब एक दरिंदे के करीब था उन सलाखों के पास और सूच रहा था कैसे फसाओ इन हैं। मैं इस कुंडी से इन सलाखों के कांटे थे और वो कांटे शरीर में चुब रहे थे मेरे मेरी टांग को तेजी से खींच रहा था उसकी उस जबान में उतनी ही ताकत थी जितनी मेरी बाजू में थी उसकी जबान को पकड़ कर घुमाया मैंने और अपनी टांग की पकड़ को कमजोर कर लिया इसी तरह बचा में भी दम था मैं खीच पा रहा था तब ही मैंने सोचा पैर इसके कमजोर है हाथ इसके कमजोर है बस जबान है वो मैंने पकड़ रखी है अगर इस लंबे सी जबान को इन सलाखों के गेर से बांध ही दूँ तो क्या कर लेगा ये ये बिलकुल सामने वाली वो बड़ी सी गल दिया कि उसकी जबान पर वो लगे कांटे जबान में हिकड़ चुके थे वो निकाल नहीं पा रहा था जिन शैतानों को कुंडी खोलनी नहीं आती गांठ खोलनी कैसे आएगी जबान के कारण बंधा हुआ वो शैतान वहीं पर कैदी बन चुका था और उस कुंडी को खोला मैंने वो गेट से चिपका हुआ था खुद चीखे मार रहा था और आसानी से उस गली के पार जानी का रास्ता दिख गया था मुझे हर शैतान मेरी तरफ देखकर अपनी जबान को पीछे खीच चुका था उन्हें डर था मैं किसी को भी इसी तरह बांध सकता हूँ लेकिन दिमागी तोर पर मोटे थे वो बार बार जबान को इसी तरह बाहर निकाल दीते एक एक करके छे शैतानों की जबान को मैंने उन सलाखों की गेट से बांध दिया था हर गेट को खोल दिया था अब मुझे निकलने के छे रास्ते दिख रहे थे कौन सा रास्ता चुनू मैं उन सब रास्तों से एक एक जाकर आगे बढ़ने का प्लैन बनाया था मैंने। सबसे पहले उस छोटी वाली गली में गया मैं, जो आगे जाकर बंद थी एक बड़ा मोटा लोहे का गेट लगाया गया था जिसे खोला नहीं जा सकता था। आधा घंटा वहां भी लगाया मैंने हर तरकीब लगाई कैसे उससे आगे बढ़ा जा सकता है। हार मान कर मैं वापिस आ गया। एक एक करके उन रास्तों पर भी गया मैं पांच रास्ते एक ही तरे के गेट तक पहुँचते थे। वो एक ही गेट में जाने का रास्ता था और अब छटे रास्ते पर बढ़ते हुए मैं सोच रहा था कहीं ये भी वहीं तक ना पहुँचता हो। मैं एक जगे पहुँचा और सामने एक कागज का दर्वाजा था। लगाते ही पता चल रहा था वो गत्ते और कागज से बना हुआ था। मैंने उसे खोला तो वहां बहुत सारे पन्ने थे जिन पर कुछ लिखा हुआ था। ये कौन सी भाशा थी मुझे समझ में नहीं आ रही थी एक-एक पन्ने को मैं हटा रहा था। ये कैसा दर्वाजा है या बड़ी सी किताब रखी हुई है? है क्या चीज? सारे पन्नों को हटा देता हूँ आखिर में देखता हूँ रास्ता आगे बढ़ने का है या नहीं? मोटे मोटे उन पन्नों को एक साथ पकड़ते हुए मैंने किताब के सभी पन्ने एक तरफ सटा दिये थे सामने आगे जाने का कोई रास्ता नहीं था गत्ते का दर्वाजा लगा हुआ था पीछे भी उसे मैंने उस लोहे की रोड से फार दिया पीछे लोहे का गेट वैसा ह मैं एक ऐसी बंद जगे पर आ गया था जहां आगे बढ़ने का रास्ता मौजूद ही नहीं था मैं जमीन पर बैठ गया था उसके बाद फिर से हिम्मत जागी टांगों में थोड़ी सी जान आई तो मैं छट की तरफ छांकने लगा कभी दीवारों की तरफ दीवारों पर लोही की रोड मारता लेकिन उन पत्थरों को मैं तोड़ नहीं पा रहा था हर कोशिश कर ली थी मैंने कोई और रास्ता होगा आगे बढ़ने का लेकिन नहीं था उसके बाद मैं वापिस मुड़ा उन रास्तों पर फिर से गया वो छे रास्ते कभी मैं एक रास्ते पर जाता कभी दूसरे रास्ते पर कहीं उस गली में कोई मोड तो होगा जो कहीं और ले जाएगा लेकिन नहीं घूम फिर कर मैं उस किताब के आगे ही आजाता यहीं हो सकता है वो रास्ता इस किताब को पढ़ना होगा क्यों यहाँ पर बड़ी सी किताब रखी गई है कौन सी भाषा है ये मुझे समझना होगा कोई ना कोई पहेली तो होगी इसमें जिसमें आगे बढ़ने का रास्ता होगा वहाँ मैंने शुरुआती पन्ना पढ़ा तो नंबर ही थे जो मेरे समझ में आ रहे थे दूसरी भाषा समझ में नहीं आ रही थी वहाँ कुल तीन सो चालिस पन्ने थे और मैं तीन सो चालिसवे पन्ने को पीछे सटा कर आगे उस लोहे के गेट को देख पा रहा था क्यों न एक एक पन्ने को पल्टूं किसी पन्ने पर कुछ तो लिखा होगा ही जो मेरी समझ में आ ही जाएगा एक एक करके पन्नों को पलटना शुरू हो गया पहले कुछ पन्नों पर तो अजीब सी भाशा में लिखी हुए वो शब्द थे लेकिन आगे वाले पन्नों पर आकरितियां बनी होई थी इंसान नहीं थे वो अजीब अजीब आकरितियां कौन से जानवर थे कुछ जानवर आधे इंसान और आधे जानवरों जैसे कुछ बड़े बड़े मूँ बनाए गए थे जबकि कुछ अजीब अजीब सी आकरितियां वहां कई जगे पर शब्द भी लिखे थे A, B, C इस तरहें सिर्फ एक एक वर्ड लिखा हुआ था उसके बाद कई पणनों पर जैसे पानी की आकरिती कई पणनों पर हवा बनाई गई थी हवा को लहराते उए दिखाया गया था कई पणनों पर पेड़ बनाए गए थे लेकिन वो अजीब से पेड़ थे जिनकी पतियां हाथ जैसी थी इसी तरह पन्नों को पलटता गया पलटता गया नमबर आगे बढ़ते जा रहे थे दो सो पचासवा पन्ना सबसे अजीब था दो सो पचासवा पन्ना एक दर्वाजा था वो इस तरह का दर्वाजा था जैसे लकडी का बनाया गया हो लेकिन पन्ने को छूते ही मैसूस हो रहा था ये पन्ना काफी भारी है हाथ लगा कर देखूं इस दर्वाजे को मैंने हाथ लगाया बाहर की तरफ एक कुंडी निकली हुई थी मैंने उसे घुमाया तो उस पन्ने का वो दर्वाजा खुला उस पन्ने का दर्वाजा खुडने के बाद अगला पन्ना निकलना चाहिए था लेकिन नहीं वहां रास्ता था आगे जाने का वहां मुझे सीडियां दिख रही थी ये सीडियां उपर की तरफ चाती थी और उपर से रोशनी आ रही थी जरूर यहां से बाहर निकलने का कोई तो रास्ता होगा ही मुझे अब आगे बढ़ना चाहिए उस किताब के पन्ने में मैंने बैर रखा और सीड़ियां चड़कर उपर जाना शुरू हो गया दिमाग घूम गया था मेरा कैसे मैं एक पन्ने में घुस चुका हूँ जबकि आगे तो लोहे का दर्वाजा लगा हुआ था यहां पर ऐसी बहुत सारी चीजे हो चुकी थी जो मेरी समझ से बाहर थी मैं अब सोच भी नहीं रहा था बस मुझे तो जिन्दा यहां से बाहर निकलना था उन सीड़ियों पर चड़ते चड़ते मेरी पैरों ने जवाब दे दिया था कदम आगे बढ़ नहीं पा रहे थे मैं ठका हुआ था कुछ समय के लिए उन सीड़ियों पर मैं बैठ गया और ठकान मिटाने लगा आधा घंटा मैं वहीं पर बैठा रहा था कबसे कोशिश करते करते कितना समय बीद गया मुझे पता नहीं लगा था लेकिन शरीर में जान नहीं थी खाया मैंने कुछ नहीं था पिया मैंने कुछ नहीं था शरीर मेरा निचुड चुका था कुछ समय आराम करने के बाद मैंने कदम बढ़ाने शुरू कर दिये उन सीड़ियों पर चड़ने में परेशानी हो रही थी एक बार आपकी टांगे ठक जाएं जवाब दे दें तो वो चलना नहीं चाहती हैं लेकिन अगर बात जिंदगी पर हो तो उन्हें चलाना ही पड़ता है इसी तरहें मैं उपर चड़ा और उपर एक दर्वाजा था जिसकी एक तरफ से थोड़ी सी रोशनी निकल लही थी मैं जानता था इसके आगे कोई न कोई कमरा होगा बाहर तो इतनी आसानी से मुझे निकलने नहीं दिया जाएगा क्या करूं मैं मैंने हाथ से उस दर्वाजे को खोलना चाहा लेकिन वो दर्वाजा जैसे फसा हुआ था लग रहा था बाहर से किसी ने लौक किया होगा लेकिन वो दर्वाजा जादा पका नहीं था मैं कंधे की टक कर मार बार कर उसे खोलना चाहता था और वो दर्वाजा तूट गया उस दर्वाजे को धाकेल कर मैं बाहर आ गया था और मैं बाहर निकल आया था इस चंगल से मैं एक ऐसे मैदान पर था चारों तरफ घास थी कुछ पेड़ दिख रहे थे ये इलाका कौन सा है मुझे नहीं पता बर्मिंगम के आसपास ऐसा कोई इलाका नहीं है लेकिन क्या मैं वहीं पर मौजूद हूँ या कहीं और पर उठा कर ले जाया गया हूँ मन में कई खयाल थे लेकिन खुला मैदान देख कर मेरी आँखें चमा गए थी मैंने भागना शुरू कर दिया कोई मुझे पकड़ ही न ले यहां से मुझे दूर निकलना होगा मैं उन पेडों की तरफ भाग रहा था और उसके आगे कुछ न कुछ तो दिखी जाएगा मैं सड़क ढूंडूंगा कोई सड़क दिख जाए तो गाड़ी भी वहां पर जरूर होगी और मैं लिफ्ट लेकर यहां से दूर निकल जाओंगा उससे पहले कोई पकड़ न ले मुझे उस मैदान से निकलता हुआ पेडों के पास पहुँचा मैं ये जंगल था मैंने जंगल के अंदर घुसना शुरू कर दिया मैं अपने पैरों की रफतार थमने नहीं देना चाहता था उस जगे से इतना दूर जाना चाहता था कोई पकड़ने आई न पाए उस जंगल के बीच से होता हुआ मन में तसलित ही अब दूर निकल आया हूँ आगे मुझे एक सड़क दिखी गई और मन मचल उठा था यहीं पर कोई मिलेगा फिर भी मैं रुकूंगा नहीं सड़क पर आगे की तरफ भागता जाओंगा जैसे ही मैं सड़क के करीब पहुंचा मुझे दूर खड़ी एक गाड़ी दिखी मेरे कदम बस तेज हो गए थे शरीर में एक जान आ गई थी मैं गाड़ी की तरफ भागता गया भागता गया लेकिन जैसे ही मैं उस गाड़ी के करीब जाता गया मुझे नजर आया उस गाड़ी का एकसिडेंट हुआ होगा बिलकुल उस सड़क के बीच गाड़ी का सिर्फ कांच तूटा हुआ था और वहाँ पर खून के धबे थे मैं और करीब पहुंचा तो पीछे पड़ी दो लाशे दिखी मुझे जिनके सर नहीं थे सर धर से अलग हो चुके थे बड़ा भायानक हासा हुआ होगा जिसमें गाड़ी का बस कांच ही तूटा और ये दो लोगों की मौत हो गई मैं उस गाड़ी को स्टार्ट करना चाहता था वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी मैं अब उस गाड़ी से भी दूर निकल कर आगे कुछ और लोगों को ढूड़ना चाहता था मैं जैसे जैसे आगे बढ़ता रहा मुझे और जादा खून के धबे नजर आते रहे अब कुछ और आगे पहुंचा मैं तो वहां पर मुझे लाशें ही लाशें दिख रही थी वहां जैसे कतले आम हो चुका था आखिर इनके साथ हुआ क्या क्या ये भी इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा ही तो नहीं कैसा एक्सपेरिमेंट हो सकता है जो लोगों को मार रहा है या यहां पर कोई दंगे हुए हैं या किसी तरह क्या गैंग वार हुआ है मन में सवाल तो कई थे लेकिन जवाब देनी वाला कोई जिन्दा मौजूद नहीं था बस मरे हुए इंसान मैं आगे बढ़ता रहा उसी सड़क की किनारे किनारे आगे जाता रहा गाडियां कई खड़ी थी कोई स्टार्ट होने का नाम नहीं ले रही थी कोई भी काड़ी जादा तूटी नहीं थी उनके कांच ही तूटे हुए थे और उन पर कई सारे खून के धब्बे और कटी फटी सी लाशे शरीर के हिस्से आगे पहुंचा मैं ये कौन सा शहर या गाउं था मुझे नहीं पता कुछ ही घर थे वहाँ पर लेकिन लाशों का भंडार लगा हुआ था वहाँ एक तरफ से चीखें आ रही थी तो मैं च्छिपता च्छिपाता हुआ वहाँ जाने लगा कुछ लोग थे जो चीखें मार रहे थे जरूर वहाँ पर पुलिस भी होगी मैं जैसे ही वहां पहुंचाए एक अजीब सा शैतान कोई जानवर था जो किसी लड़की को काट कर खा रहा था उसके शरीर के हिस्से खींच रहा था मैंने अपनी आँखों के सामने तडपती हुई उस लड़की को देखा लेकिन मेरी हिम्मत उसे बचाने की इसलिए नहीं हुई क्योंकि वहां पर एक ही वैसा दरिंदा मौजूद नहीं था घर के करीब कई सूंग सूंग कर जैसे इनसानों का पता लगा रहे थे मेरे कदम पीछे हट गए उन्हें पता ना लग जाए मैं यहां पर मौजूद हूँ मैं वहां से दूर भागने लगा लेकिन मेरे पैर उन सूखे हुए पत्तों पर शायद पढ़ गए थे जिस कारण वहां काफी आवाज हुई और वो दरिंदे मेरा पीछा करने लगे उनकी भागने की रफदार मेरे भागने की रफदार से थोड़ा ही कम थी वो बेहद करीब से निकल रहे थे और जैसे मुझे पकड़नी की कुशिश कर रहे थे ये अजीब से जानवर थे जिनकी कई सारी टांगे थी लेकिन फिर भी मैं उन्हें मकड़ी की तरह नहीं देख रहा था बलकि किसी और जानवर की तरह देख रहा था उनके लंबे लंबे दांट थे जो गालों से मास फाड़ कर बाहर की तरफ आए हुए थे मुँ खुल नहीं रहा था उनका जैसे गर्दन की नीचे एक बड़ा सा मुँ था वो क्या था मुझे समझ में नहीं आ रहा था अजीब तरह से उस लड़की को खाया था उन्होंने इसके बाद पास के घरों में दर्वाजा खोल कर मैं छिपने की कुशिश करता रहा लेकिन उनमें इतनी जान थी दर्वाजों को उखाड फैका दिवारों को फाड दाला था इस शक्ती का सामना मेरे जैसा साधरन इंसान नहीं कर सकता था मैं रोता बे लगता हुआ माफी मांग रहा था लेकिन उनको शद मेरी भाशा समझ में नहीं आ रही थी दिवारों को फाड ते हुए वो ऐसा एसास दे रहे थी जैसे मेरे शरीर को एक ही शण में चीर डालेंगे और मैं सिसकता सिसकता हुआ उनके शरीर के अंदर पच जाओंगा क्या हुआ है यहां मुझे मेरे सवालों का जवाब तक नहीं मिलेगा ये घर के अंदर आएंगे और मुझे मार देंगे वो सामने से दीवारों और दर्वाजों को फाड रहे थे तो पीछे वाली वो खुली खिड की देख मैं वहां से भागने की कोशिश करने लगा मैं वहां से निकला और वो घर में अंदर घुसने की कोशिश करते रहे उन्हें शायद पता नहीं लगा मैं पीछे की खिड की खोल कर बाहर निकलाया हूँ मैं भागता रहा घरों में छिपता रहा लेकिन उनकी संख्या बढ़ती जा रही थी जैसे इस सब को पता चलता जा रहा था एक इनसान है जो जिन्दा है भाग रहा है उसका अंत करना है सबका लक्षे एक ही था और लाशों के उपर से जाते हुए मुझे भी लग रहा था मेरा यही हाल होगा कहां जाओंगा मैं कितनी दूर जाओंगा उनकी संख्या बहुत थी वो भीड मेरे पीछे भाग रही थी मेरे पास कहीं जाने का कोई रास्ता नहीं था वो तो लोहे को भी ऐसे चीर रहे थे जैसे आहसानी से मक्षन को कोई तेज धार हथ्यार चीर देता है अब कोई रास्ता नहीं था कदम लड़ खडाने लगे थे तब ही सडख के बिल्कुल बीचों बीच एक दर्वाज़ रखा हुआ था किसने रखा होगा सडख के बीच में दर्वाज़ा किसी को रोकने के लिए या कहीं जाने के लिए बस दर्वाजा था पार मुझे सड़क ही नजर आ रही थी लेकिन फिर भी मन मचल रहा था कुछ नया करता हूँ शायद बच जाओंगा वैसे भी आज क्या क्या नहीं देखा मैंने हो सकता है ये दर्वाजा कहीं ले जाए मुझे गिसड़ता हुआ उन्होंने मेरे शरीर को पकड़ रखा था मैं आगे बढ़ रहा था उस दर्वाजे के पास पहुँचते ही जैसे उन्होंने मुझे घेर लिया था बस ये दर्वाजा था आखरी रास्ता मेरे पास अगर इस दर्वाजे को खोला और ये साधारन दर्वाजा ही निकला तो ये मुझे चीर डालेंगे वो भी इंतजार कर रहे थे कि मैं एक आखरी कोशिश कर कर देख लूँ बचने की कोशिश अगर मैं जीत पाया तो बचा वरना इनके पेट में इनकी भूख मिटाओंगा मैं दर्वाजा खोला मैंने आखें बंद करके जैसे उस दर्वाजे के पार चला गया तब ही मेरा पैर फंसा मैं गिरा सामने घास थी और कुछ पत्थर रखे हुए थे जिससे मेरा सर टकरा गया कुछ दर्वा मैं चीखने लगा मुझे लगा वो दरिंदे मुझे चीर डालेंगे लेकिन किसी ने मुझे चुआ तक नहीं आँखें खोलना नहीं चाहता था मैं बस चीखे जा रहा था मेरी टांग को पकड़ा किसी ने मेरी बाजू को पकड़ा किसी ने और मैं सिमठ सा गया मरने का इंतजार करने लगा लेकिन उसने खींच कर जैसे मुझे खड़ा कर दिया मैं आँखें अभी खोलना नहीं चाहता था लेकिन कान में पड़ी वो आवाज भाई साब क्या हुआ ये आवाज ने मुझे आँखें खोलने को मजबूर कर दिया मैंने आँखें खोली तो सड़क पर कई लोग थे जो मुझे इस तरह से रोते हुए देख रहे थे बहुत सारे लोग कहां पहुँच गया मैं मैं अपने घर के बिल्कुल आगे था मैंने पीछे मुण कर देखा जो दर्वाजा मैंने अभी अभी खोला था वो तो मेरे घर का दर्वाजा ही था क्या हुआ मेरे साथ मैं समझ नहीं पाया समय सुभै का था शरीर मेरा ठका हुआ था कपड़े मेरे फटे हुए थे शरीर के साथ तो वो हुआ था जो मैंने देखा लेकिन समय भी दाई नहीं था सामने अकबार बड़ी थी जो हर रोज यहां पर आती है तारीख हुआ ही थी मैं कितने घंटों से कोशिश कर रहा था निचूड चुका था लेकिन समय जैसे आगे बड़ा ही नहीं था मैंने कई लोगों को बताया मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है वो मुझे पुलिस स्टेशन ले गए लेकिन मैं जैसे जैसे उन्हें बताता रहा उनकी निकलने वाली हंसी मुझे समझा रही थी मैं पागल हूँ क्या सच में मैं पागल हो गया जो मेरे साथ घटा क्या वो सच में हुआ या सपने में एक घटना थी मैं मानने को मजबूर हो गया था मैं पागल ही तो नहीं हो गया लेकिन उन पुलिस वालों ने रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई वो घटना या जीब थी कहां पहुंचा मैं अपने घर का दर्वाजा खोल कर मुझे उसके बाद साइकेटरिस्ट के पास जाना पड़ा था और उसने भी मुझे समझाया कभी कभी हमें ऐसे भ्रहम होते हैं जो सच्चाई जैसे लगते हैं लेकिन असल में नहीं होते शायद मैं सो गया था कुछ ऐसी दवाई खाली होगी मैंने कि सपना मुझे सच जैसा लगा होगा मुझे मानने पर मजबूर कर दिया गया था कि वो एक सपना था और दो दिन बाद मुझे चुट्टी मिली थी शरीर की हालत थोड़ी सी सुथर गई थी तो मैं घर की तरफ निकल पड़ा था मान गया था मैं ये सब जूट है मेरे मन का भ्रम है वो कोई एक्सपेरिमेंट नहीं था शायद कोई शैतानी शक्ती होगी जो दिमाग के साथ खिल लही थी या सच में मेरा भ्रम था जो इतने सालों से काम करने के बाद दबने के कारण मुझे महसूस हुआ था कबसे मैं काम कर रहा हूँ चुटी कम ही लेता हूँ शायद स्ट्रेस के कारण दिमाग हिल गया मेरा घराती वक्त मैंने सोच लिया था साधारन जिंदगी जीऊंगा मैं जादा स्ट्रेस नहीं लूँगा कुछ घंटे काम के कम कर दूँगा मैंने अपने घर का दर्वाजा ही खोला था सामनी कागस था मैंने उस कागस को उठाया दूसरी तरफ थैंक्यू लिखा था ये अजीब से शब्द थे कौन सा फौट था जैसे उनसे खून टपक रहा हूँ गीले गीले थे लेकिन फिर भी मेरी उंगली पर लग नहीं रहे थे मैं जान गया था कुछ हुआ है जिसे इनसान समझ नहीं सकते कुछ अजीब सा कुछ दिनों बाद गाड़ी लेकर मैं उसी जगए पर गया था जहां से मैंने वो डिश वशर खरीदा था मैं उस बूड़े आदमी को देखना चाहता था लेकिन वहाँ पहुँचकर मुझे पता चला उस जगए कोई घर मौजूद ही नहीं था बंजर जगए अभी घर बनने हैं वहाँ पर डेड़ सो साल पहले वहाँ पर इंसान रहा करते थे लेकिन तब ही आग लगने के कारण सभी कर तबाह हो गए थे तब से वहाँ पर कोई घर बनाया नहीं गया वो घर भी तो डेड़ सो साल पुराना सा दिखा था मुझे वहाँ से वापिस मैं आ गया था हर किसी को इस कहानी को सुनाता हूँ हर कोई मेरे चेहरे पर हसता हुआ नजर आता है मैं तु जानता हूँ मेरे साथ वो ऐसी घटना होई थी जिसे मैं समझा नहीं सकता कुछ है यहाँ पर मौजूद जिसे हम जान नहीं सकते कोई शक्ती है वो जो हमें ऐसा भ्रह्म देती है शायद किसी दिन मेरी ये कहानी सुनने वाले के साथ भी कुछ ऐसा होगा कि वो मुझे पर यकीन कर पाएगा